दोस्तों, salman khan वाले मामले में, यानी कि जो salman khan को धमकी दी गई थी एक लेटर के जरिए, बांद्रा की एक पार्क के बेंच पर salim khan को वो लेटर मिला था कि सिद्धू मूसेवाला की तरह salim khan और salman khan दोनों की ही हत्या कर देंगे, जिसके नीचे एलबी और जीबी लिखा था, यानी गोल्डी बराड़ और, और lawrence bishnoi। तो पुलिस ने सौरभ महाकाल नाम के एक शख्स को पकड़ा और इसकी जो पूरी प्लानिंग बताई जा रही है कि विक्रम बराड़ नाम का एक शख्स राजस्थान के हनुमानगढ़ से, जिसने पूरी प्लानिंग रची थी गोल्डी बराड़ के कहने पर, जो कि गोल्डी बराड़ और lawrence bishnoi के ग्रुप का है। ये उसके पहले किसी और भी गैंगस्टर के ग्रुप में था, आनंदपाल सिंह के, लेकिन आनंदपाल सिंह का जब एनकाउंटर किया जाता है तब ये lawrence bishnoi और गोल्डी बराड़ के साथ जुड़ जाता है। तो इसने ही सौरभ महाकाल को पूरी जो प्लानिंग की थी लेटर देने की, ये इसने लेटर पहुंचाया वहां पे। बाद में पुलिस ने सीसीटीवी वगैरह में देखा और पुलिस को ये सब सारी जानकारी पता चली। लेकिन खबर ये आ रही है कि ये लोग salman khan को मारना नहीं चाहते थे। इनका ये कहना था कि salman khan का जो, जो लेटर दिया था हमने, हमें सिर्फ एक ही मकसद था कि salman khan को डराकर बॉलीवुड में दहशत का माहौल क्रिएट करना था, ताकि हम बॉलीवुड वालों से पैसे वसूल सके। जब भी हम डराएं, हमारे नाम से बॉलीवुड वाले डर जाएं और हमें पैसे दे दें। लेकिन बात यहीं पर समाप्त नहीं हो जाती है। हमारे देश के जो कमेंट सेक्शन के लोग हैं, कमेंट में ये बातें कह रहे हैं कि भाई बॉलीवुड वाले वैसे ही बर्बाद हो गए हैं दो साल में, ये क्या ही रंगदारी देंगे और क्या ही पैसे देंगे। कुछ लोगों का ये कहना है कि बॉलीवुड वालों का खुद ही अंडरवर्ल्ड से इतना बड़ा बड़ा कनेक्शन है, ये छोटे मोटे गैंगस्टर से क्या डरेंगे। तो बात तो सही है कि बॉलीवुड वाले खुद ही आज इतने बड़े लेवल पर पहुंच चुके हैं। बॉलीवुड की फिल्मों में फाइनेंस होता है अंडरवर्ल्ड वगैरह से, ऐसी भी बातें पे आ चुकी हैं, कई बार हम सुन चुके हैं। तो हमारे देश की जो कानून व्यवस्था है वो ये पता नहीं लगा पाती कभी कि अंडरवर्ल्ड से किसकी फिल्मों में कितने पैसे लगाए गए, कब लगाए गए, कितना लगाया गया। लेकिन salman khan को एक धमकी भरा लेटर दिया जाता है तो ये हफ्ते भर के अंदर सब कुछ केस सुलझ जाता है। तो देखो, इसकी तारीफ भी करनी चाहिए कि भाई पुलिस ने बढ़िया काम किया, सुलझा लिया कि आ, हमारे देश की पुलिस बड़ी चौकन्नी है कि किसी सेलिब्रिटी को धमकी दी जा रही है तो पुलिस ने सुलझा लिया। लेकिन यही चौकन्ना होने की उम्मीद जो इस देश की आम जनता भी करती है कि भाई हमारे मामले में भी चौकन्ना रहो, हमारे मामले में इतनी ढील क्यों दे देते हो। जब हमारे साथ कुछ गलत होता है, हम रिपोर्ट लिखवाने जाते हैं या कुछ भी चीज़ होती है, तो उसमें भी थोड़ा ध्यान दे दिया करो तो देश की जनता का जो विश्वास है वो न्याय व्यवस्था के ऊपर, कानून व्यवस्था के ऊपर बना रहेगा। वरना सिर्फ बड़े-बड़े लोगों के ऊपर ही ध्यान देने के लिए कानून और न्याय व्यवस्था काम करेगी तो फिर तो कोई बात ही नहीं है भाई। तो फिर तो कानून के ऊपर आम इंसान और गरीबों को भरोसा नहीं करना चाहिए।